हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. पिछले वीडियो में हमने यूनिट फर्स्ट और यूनिट टू BA पार्ट वन, एक मिनट देखिए यहाँ हम जो है आपको BA part one semester second का पॉलिटी सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। पॉलिटी, पॉलिटी, ठीक है। और जो है बहुत सारे बच्चे कमेंट किए हुए थे ऑब्जेक्टिव के लिए, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन तो कंपलसरी है, उसको करना ही है। तो हमने आप लोग को यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड पिछले वीडियो में कराया हुआ है, उसको देख लीजिएगा। और यूनिट थर्ड जो है आज फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और इसका जो है पीडीएफ फाइल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स नीचे दिया हुआ है, उसमें आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से अच्छे तरीके से डिटेल्स में। तो आज हम लोग देखेंगे यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड जो है का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन इस टाइप से आए तो कैसे हम लोग करेंगे उसको देखना है हम लोग, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिए, देखते रहिए लास्ट तक। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या कह रहा है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत नहीं है? बहुत सारे long type answer, short type answer question में हम लोगों ने ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन देखे हुए थे। तो आप लोग जो है ध्यान से पढ़े होइएगा लॉन्ग टाइप आंसर क्वेश्चन और शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन, तो ये ऑब्जेक्टिव खटाखट मारते जाइएगा, तुरंत कंप्लीट हो जाएगा और समझ में आ जाएगा, इसमें कोई हार्ड नहीं है। इसी, उसी से ये जो ऑब्जेक्टिव बना हुआ है उसी को सब क्वेश्चन से, तो बहुत इजी है, देखते रहिए ध्यान से। निम्नलिखित में से कौन राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत नहीं है? दैवी सिद्धांत, अ, ब नंबर सामाजिक समझौते का सिद्धांत, स नंबर विकासवादी सिद्धांत और द नंबर कल्याणकारी सिद्धांत। बताइए कौन राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत नहीं है? बताइए। कल्याणकारी सिद्धांत जो है ये राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत नहीं है, और सभी सिद्धांत दैवी, सामाजिक समझौते का सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत, ये सभी राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत है। ठीक है बच्चों, तो द प्रिंस पुस्तक किसने लिखी है? द प्रिंस पुस्तक किसने लिखी है? Machiavelli, Hobbes, Locke, T H Green. बताइए क्या होगा? मैकियावेली जो है प्रिंस पुस्तक के लेखक हैं। मैकियावेली जो है प्रिंस पुस्तक के लेखक हैं। यह किसने कहा है कि राज्य जीवन के लिए अस्तित्व में आया और सद जीवन के लिए अस्तित्व में बना हुआ है? अरस्तु, प्लेटो, हीगल, स्पेंसर। तो अरस्तु जो है यह बोले हुए हैं कि राज्य जीवन के लिए अस्तित्व में आया और सद जीवन के लिए अस्तित्व से बना हुआ है। ठीक है बच्चों, फोर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। पॉलिटिक्स शब्द का उदय किस भाषा से हुआ है? पॉलिटिक्स शब्द का उदय जो है किस भाषा से हुआ है? ग्रीक, अंग्रेजी, स्पेनिश, लैटिन। बताइए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताइए क्या होगा? ग्रीक। ग्रीक जो है पॉलिटिक्स शब्द के उदय इसी भाषा से हुआ है, ग्रीक शब्द से। ठीक है, शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत किसने लिखा है? शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत जो है वो किसने लिखा है? कॉन्ट, रसल, मॉन्टेस्क्यू और गांधी। कॉन्ट, रसल, मॉन्टेस्क्यू और गांधी। शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत जो है मॉन्टेस्क्यू ने लिखा हुआ है। मॉन्टेस्क्यू जो है शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत लिखे हुए मॉन्टेस्क्यू। व्यवस्थापिका का कार्य क्या है? व्यवस्थापिका का कार्य जो है वो क्या है? कानून बनाना, बागवानी का कार्य करना, युद्ध करना, समझौता करना। बताइए व्यवस्थापिका का कार्य जो है क्या है? कानून बनाना, बागवानी का कार्य, युद्ध करना, समझौता करना। बताइए, बताएंगे आप लोग क्या होगा? कानून बनाना जो है व्यवस्थापिका का कार्य है। व्यवस्थापिका का कार्य क्या है? कानून बनाना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए seven number, Graham of politics के लेखक कौन है? ग्राहम ऑफ पॉलिटिक्स का लेखक कौन है ये पूछ रहा है। Garner, Leacock, Laski, Gilchrist. Garner, Leacock, Laski और गिलक्राइस्ट। ग्राहम ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक जो हैं वो पूछ रहा है कि कौन है। बताइए बच्चों क्या होगा? लॉस्की जो है वो ग्राहम ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक हैं। निम्नलिखित में से कौन कानून का स्रोत नहीं है? कानून का स्रोत जो है वो नहीं है। रीति रिवाज, विधायिका, औचित्य, न्यायिक निर्णय। बताइए क्या होगा? रीति रिवाज, विधायिका, औचित्य और न्यायिक निर्णय जो है कौन नहीं होगा? कौन स्रोत नहीं है? कानून का स्रोत जो है कौन नहीं है? तो ये जो है औचित्य, औचित्य जो है कानून का स्रोत नहीं। किसने कहा है कि राज्य के बाहर या उसके विरुद्ध कुछ भी नहीं है, सब कुछ राज्य में सन्निहित है। सब कुछ जो है राज्य में सन्निहित है। <coughs> गिलक्राइस्ट, मुसोलिनी, जॉन ऑस्टिन, बोसांके। कौन बोला है बताइए? मुसोलिनी जो है ये बोले हुए हैं। रक्त संबंध समाज को और समाज राज्य को जन्म देता है। रक्त संबंध समाज को जन्म देता है और समाज जो है राज्य को जन्म देता है। ये कथन किसका है? यह कथन जो है किसका है ये देखना है हम लोग को। मैकियावेल, लॉस्की, लिंडसे, लॉवेल। <coughs> बताइए क्या होगा?
टेन नंबर जो है इसका आंसर क्या होगा बताइए, कोई बताएंगे? मैकियावेली जो है ये बोले हुए हैं रक्त संबंध समाज को जन्म देता है और समाज राज्य को जन्म देता है। कथन किसका है? मैकियावेली का। ठीक है बच्चों, इलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? <coughs> ऐतिहासिक सिद्धांत, <coughs> सॉरी, ऐतिहासिक सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति में निम्नांकित को एक कारक नहीं मानता। निम्नांकित में एक कारक को नहीं मानता। अ धर्म, ब बल प्रयोग, स संस्कृति, द आर्थिक गतिविधियां। ये जो है ऐतिहासिक सिद्धांत जो है ये राज्य की उत्पत्ति में निम्नांकित को एक कारक नहीं मानता है। धर्म, बल प्रयोग, संस्कृति और आर्थिक गतिविधियां, ये कौन नहीं मानता है ये देखना हम लोग। संस्कृति, संस्कृति जो है ऐतिहासिक सिद्धांत के राज्य की उत्पत्ति में निम्नांकित को एक कारक नहीं मानता है। ठीक है, मार्क्स की प्रसिद्ध पुस्तक है, मार्क्स की प्रसिद्ध पुस्तक है क्या? दास कैपिटल, रिपब्लिक, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Republic, on liberty, wealth of nation, wealth of nations, ये मार्क्स की प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है ये बताना है हम लोग। ठीक है, तो ऑन लिबर्टी जो है ये मार्क्स की प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक हैं। ठीक है बच्चों, किसने कहा है कि प्राकृतिक अवस्था में प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का शत्रु था? प्राकृतिक अवस्था में प्रत्येक व्यक्ति जो है दूसरे व्यक्ति का शत्रु है। हॉब्स, रूसो, लॉक, कॉन्ट। तो हॉब्स कहे हुए हैं, हॉब्स जो है ये कहे हुए हैं कि प्राकृतिक अवस्था में प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का शत्रु है। <coughs> ठीक है, किसने कहा राज्य विकास का परिणाम है सृजन का नहीं? राज्य जो है विकास का परिणाम है, एक सृजन का नहीं। ठीक है, दैवी सिद्धांत, शक्ति सिद्धांत, सामाजिक समझौते का सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत, ये किसने कहा है? ठीक है, तो सामाजिक विकासवादी सिद्धांत जो है ये जो है राज्य विकास का परिणाम है, यही बोले हुए। ठीक है, अगला देखते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है बच्चों, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन। ठीक है, रूसो को प्राकृतिक अवस्था का रूप कैसा था? रूसो का प्राकृतिक अवस्था का रूप जो है वो कैसा था वो देखना है हम लोग को। ठीक है, तो असहयोग की, युद्ध की, सहयोग व शांति की, स्वतंत्रता की। तो प्राकृतिक अवस्था कैसा स्वरूप था? स्वतंत्रता का, स्वतंत्रता का स्वरूप था। ठीक है, राजनीति को विज्ञान मानता तो बहुत दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। यह किसका कथन है? ठीक है, राजनीति को विज्ञान मानता तो बहुत दूर रहा, विज्ञान मानता तो बहुत दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। यह किसका कथन है? ठीक है, मैटलैंड, बक्ल, कैटलिन, लॉसवेल, बताइए कौन है? सिक्सटीन नंबर का आंसर क्या होगा बताइए? बकल जो है ये राजनीति विज्ञान को मानता तो बहुत दूर है, कलाओं में सबसे पीछे बकल बोले। सामान्य इच्छा का सिद्धांत किसका है? सामान्य इच्छा का सिद्धांत जो है ये किसका है? Marx, Rousseau, Hegel, Lohia. Marx जो है ये सामान्य इच्छा का सिद्धांत दिया हुआ है। ठीक है, <coughs> origin of family, private property and state नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ओरिजिन ऑफ फैमिली और प्राइवेट प्रॉपर्टी एंड स्टेट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Adam Smith, David Hume, Voltaire, Engels. बताइए क्या होगा? एटीन नंबर जो है इसका क्या होगा? <coughs> एंगल्स। एंगल्स जो है ये ओरिजिन ऑफ फैमिली नामक पुस्तक के लेखक बोले हुए हैं। बताइए किसने कहा है, किसने कहा है कि राज्य के बिना वास्तविक स्वतंत्रता की प्राप्ति नहीं की जा सकती? राज्य के बिना वास्तविक स्वतंत्रता की जो है प्राप्ति नहीं की जा सकती। ग्रीन, हीगल, बोसांके, लॉस्की। बताइए लॉस्की जो है ये बात बोले हुए हैं। कौन बोला हुआ है? लॉस्की जो बोले हैं यही बात बोले हैं कि वास्तविक स्वतंत्रता की प्राप्ति नहीं की जा सकती या राज्य के बिना वास्तविक स्वतंत्रता की प्राप्ति नहीं की जा सकती। लॉस्की बोले हुए हैं। कौन बोला हुआ है? Laski. Twenty number, human nature in politics, human nature in politics नामक रचना किस लेखक की है? ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स नामक रचना जो है यह किस लेखक की है? ठीक है, Graham Wallas, Leo, Walter Bagehot और लॉस्की। वाल्टर बेज बेजहॉल्ट और लॉस्की ये जो है लिए हुए हैं। ठीक है, तो ग्राहम वैलास जो है ये ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स के नामक रचना के लेखक हैं। ठीक है, हॉब्स का संबंध निम्नलिखित देश से था। हॉब्स का जो है संबंध किस देश से था बताइए? फ्रांस से, जर्मनी से, इंग्लैंड से, अमेरिका से। बताइए हॉब्स का संबंध जो है किस देश से है? फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, अमेरिका। बताइए।
ट्वेंटी वन नंबर का जो है क्या आंसर होगा? हॉब्स का संबंध इंग्लैंड से है, ठीक है। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य निम्न स्वरूप का था। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य जो है <coughs> किन किन स्वरूपों का था वो पूछ रहा है। मनुष्य निम्न स्वरूप था, विवेक युक्त, नैतिक, जंगली, सामाजिक। बताइए क्या होगा, कैसा था? जंगली था। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था मनुष्य कैसा था? जंगली तो था ही, ठीक है। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था निम्नलिखित प्रकार की थी, कैसी थी? प्राकृतिक अवस्था जो है वो हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था कैसी थी ये पूछ रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ युद्ध की अवस्था थी, शक्ति की अवस्था थी, स्वयं की अवस्था थी, व्यापार और वाणिज्य की अवस्था थी। बताइए कैसी अवस्था थी, यही पूछ रहा है ना। तो उस समय क्या थी, थी युद्ध की अवस्था थी। युद्ध की अवस्था अ नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ऐसी अवस्था थी। हॉब्स के अनुसार समझौते का रूप निम्नलिखित था। समझौते का रूप क्या था? निम्नलिखित था। अ नंबर, समझौते लोगों व राजा के बीच हुआ था, समझौता लोगों के बीच हुआ था, समझौता ईश्वर द्वारा लोगों पर थोपा गया था, कि समझौता लोगों व ईश्वर के बीच हुआ था। बताइए क्या था? हॉब्स के अनुसार समझौते का जो है निम्नलिखित स्वरूप जो था वो कैसा था? समझौते लोगों के बीच हुआ था, यही था। शक्ति ही सत्य है, शक्ति ही सत्य है, किसका कथन? किसका कथन है? हॉब्स, वाहन, लॉक, वेपर। शक्ति ही कथन है, यह किसका कथन है? हॉब्स का। हॉब्स का दर्शन तर्कशास्त्र की सर्वोत्तम रचना है, यह किसका मत है? हॉब्स का दर्शन जो है तर्कशास्त्र की सर्वोत्तम रचना है, किसका मत है? Catilina, Turman, John Locke, Sabine. Catilina, Turman, John Locke और सेबाइन, यह किसका कथन है? 26, 26 बताना है हम लोग को। टर्मन, टर्मन जो है यह सर्वोत्तम रचना है, यही मत है। 27 नंबर देखिए बच्चों, 27 नंबर किसके अनुसार, किसके अनुसार जो है वास्तविक कानून, किसके अनुसार वास्तविक कानून उस व्यक्ति को आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार प्राप्त है। वास्तविक कानून उस व्यक्ति को आदेश है जिसे दूसरों का आदर्श आदेश देने का अधिकार प्राप्त हुआ है? सेबाइन, हॉब्स, डेकॉटे और दांते। बताइए क्या होगा? 27 का जो है क्या होगा बताइए? हॉब्स, हॉब्स बोले हुए हैं। स्वयं को पढ़ो, स्वयं को पढ़ो, यह मूल मंत्र किसका था? यह मूल मंत्र किसका था बताइए? हॉब्स, रूसो, लॉवेल और ग्रीन। यह किसका कथन था बच्चों, बता सकते हैं? ये जो है हॉब्स का कथन था। हॉब्स बहुत लिखे हुए हैं, ठीक है। समझौते के बाद हॉब्स निम्नलिखित प्रकार की राज्य व्यवस्था का सुझाव दिया था। किसके पश्चात? समझौते के पश्चात। क्या दिए थे बच्चों समझौते के पश्चात बताइए? ये दिए हुए थे समिति शासन, लोकतंत्र, निरंकुश तंत्र, कुलीन तंत्र। तो ये जो दिए हुए थे ये निरंकुश तंत्र दिए हुए थे शासन। लेवियाथन का लेखक कौन है? लेवियाथन का लेखक जो है वो कौन है, ये पूछ रहा है, ठीक है। थॉमस हॉब्स, गॉर्नर, सीले, जयप्रकाश। तो थॉमस हॉब्स जो है ये लेवियाथन के लेखक हैं, ठीक है। अगले नेक्स्ट देखते हैं थर्टी वन नंबर क्या कर रहा है। सामाजिक संविदा नामक पुस्तक के लेखक हैं। सामाजिक संविदा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, हीगल, लॉक, रूसो, लॉस्की, ठीक है। तो इसके लेखक जो है संविदा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हीगल, लॉक, रूसो और लॉस्की। ये कौन है बताइए बच्चों, कौन है बता सकते हैं? रूसो, रूसो जो है ये लेखक है। किसके शब्द हैं मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है परंतु सर्वत्र जंजीरों में जकड़ा रहता है? रूसो के, कि मॉन्टेस्क्यू के, कि एडम स्मिथ के, कि मार्क्स के? बताइए किसके शब्द हैं ये कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है परंतु सर्वत्र जंजीरों में जकड़ा रहता है। ये रूसो के कथन है कि मॉन्टेस्क्यू के कथन है कि एडम स्मिथ के कथन है कि मार्क्स के कथन है? बताइए ये जो है किसके शब्द हैं कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है और जो है सर्वत्र जंजीरों में जकड़ा रहता है, यह जो है किसके कथन है, ये पूछ रहा है ना। मनुष्य सर्वत्र जो है किसके शब्दों में जो है जकड़ा रहता है, ये पूछ रहा है। तो ये जो है किनके कथन है? रूसो के, रूसो के कथन है। द स्टेट एंड रेवोल्यूशन किसके लेखक हैं? द स्टेट एंड रेवोल्यूशन किसके लेखक हैं, ये पूछ रहा है ना बच्चों। तो ये जो है स्टालिन, लेनिन, मार्क्स, माओ। तो ये जो है लेनिन बोले हैं। द स्टेट एंड रेवोल्यूशन जो है ये पुस्तक जो है किसने लिखे हैं?
लिखी है लाइन लेनिन। रिपब्लिक के लेखक कौन? रिपब्लिक के लेखक कौन है? लॉस्की, बेंथम, हीगल, प्लेटो। बताइए कौन लेखक हैं? रिपब्लिक के लेखक जो हैं कौन हुए हैं बताइए? प्लेटो। प्लेटो जो है वो रिपब्लिक के लेखक हैं। द कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी का लेखक कौन है? द कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी का लेखक जो है वो कौन है, ये पूछ रहा है। द कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी के लेखक पूछ रहा है ना बच्चों, तो ध्यान दीजिएगा, द कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी का लेखक कौन है? तो मिल, ईसा बर्लिन, लॉस्की, मैक्स फर्सन। कौन लेखक हैं बताइए, कौन लेखक है? ईसा बर्लिन। ईसा बर्लिन जो है ये कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी के। मिल ने स्वतंत्रता के लिए सबसे बड़ा खतरा किसे बताया है? सरकार को, विरोधी दल को, बहुमत को, अल्पमत को। बताइए 36 नंबर, मिल ने स्वतंत्रता के लिए सबसे बड़ा खतरा किसे बताया है? सरकार को, कि विरोधी दल को, कि बहुमत को, कि अल्पमत को, किसे बताया है बताइए? 36 नंबर जो है बहुमत को, बहुमत को जो है सबसे बड़ा खतरा बताया है। ठीक है, किसके शब्द हैं मैं राज्य हूं, मैं राज्य हूं, ये किसके शब्द हैं? इंदिरा गांधी, बहुत अच्छा क्वेश्चन हमेशा पूछता है। नेपोलियन, लुई चौदहवें, मुसोलिनी। तो किसके शब्द हैं? लुई चौदहवें के जो है ये शब्द हैं कि मैं ही राज्य हूँ। ऑन लिबर्टी के लेखक कौन है? ऑन लिबर्टी के लेखक कौन है? जे एस मिल, सीले, मैकेकनी और मैजिनी। ऑन लिबर्टी के लेखक जो हैं कौन है? जे एस मिल, सीले, मैकनी और मैजिनी। तो 38 नंबर जो है ये है J S Mill. On liberty के लेखक कौन है? J S Mill. सामान्य इच्छा राज्य की इच्छा नहीं है। सामान्य इच्छा जो है वो किसकी इच्छा नहीं है? राज्य की इच्छा नहीं है, बल्कि राज्य को स्थिर रखने की इच्छा है। बल्कि राज्य को क्या है? स्थिर रखने की इच्छा है। किसका कथन है? हॉब हाउस, ग्रीन, मैकियावेयर व पेज और गिन्सबर्ग, ये किसका कथन है? 39 नंबर देखना है हम लोग को। मैकियावेयर व पेज, यही इनका कथन है। राज्य को स्थिर रखने की इच्छा किसका कथन है? मैकियावेयर व पेज का कथन है। ठीक है, 40 नंबर क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। 40 नंबर कथन क्वेश्चन क्या कह रहा है? 40 नंबर क्वेश्चन, समाजवाद का प्रमुख सिद्धांत कौन सा है? समाजवाद का प्रमुख सिद्धांत जो है वो कौन सा है? समानता, स्वतंत्रता, उपयोगिता, अनुशासन। बताइए, समाजवाद का जो है प्रमुख सिद्धांत कौन सा है? समानता। समानता जो है यही सिद्धांत। समाजवाद विश्वास करता है अथवा समाजवाद का सिद्धांत क्या है? अन्याय, शोषण तथा विषमता का अंत करना, राज्य को संपूर्ण अधिकार देना, मानव स्वतंत्रता की रक्षा करना, शासन पर कोई अंकुश न लगा, शासन पर कोई अंकुश न लगाना, ये देता है। <coughs> तो ये हो जाएगा और नंबर ऑप्शन, अन्याय, शोषण तथा विषमता का अंत करना। अन्याय, शोषण तथा विषमता का अंत करना ही जो है समाजवाद विश्वास करता है, समाजवाद का सिद्धांत। ठीक है, अब देखिए 42 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों। 42 नंबर क्वेश्चन, किसने यह माना है कि, किसने यह माना है कि राज्य एक नैतिक संस्था है? राज्य जो है एक नैतिक संस्था है जो मनुष्य के नैतिक विकास के लिए आवश्यक है। जो मनुष्य के नैतिक विकास के लिए क्या है? आवश्यक है। बेंथम, मिल, ग्रीन, हीगल, यह किसने माना है बताइए? बेंथम, मिल, ग्रीन, हीगल। <coughs> क्या माने हैं कि समाज, यह माना है कि राज्य एक जो है नैतिक संस्था है, यह माने हैं। कौन माना है? ग्रीन। ग्रीन जो है ये माने हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का तत्व है? कौन सा राज्य का तत्व है? संप्रभुता, राष्ट्र, शक्ति, दबाव, ये कौन है बताइए? 43 नंबर का जो है संप्रभुता, ये जो है राज्य का महत्व मानते हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का तत्व नहीं है? सरकार, संप्रभुता, प्रशासन, जनसंख्या। कौन सा राज्य का तत्व नहीं है? ये जो है प्रशासन, प्रशासन जो है राज्य का तत्व नहीं है। मैकियावेली के अनुसार राज्य को कौन से कार्य नहीं करने चाहिए? मैकियावेली के अनुसार जो है राज्य को कौन से कार्य नहीं करने चाहिए? साहित्य व कला पर नियंत्रण, कानून व्यवस्था का प्रबंध, सौ नंबर पुस्तकालयों की व्यवस्था, द नंबर प्राकृतिक संसाधनों का शोषण, ये करना है। ठीक है, तो 45 नंबर का जो है साहित्य व कला पर नियंत्रण, ये जो है राज्य को नहीं कार्य नहीं करने हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ, और इसका पीडीएफ फाइल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है बच्चों, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और ले सकते हैं, उसमें डिटेल्स में सब आपको मिल जाएंगे। तो ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन ये कंप्लीट हुआ और नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। Thanks for watching, thanks for Bareilly. Video अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, thank you so much.